हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel study point with KK पर। दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है computer input and output device. दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम computer के इनपुट और आउटपुट डिवाइस के बारे में जानने वाले हैं, जैसे कि इनपुट डिवाइस किसे कहते हैं या आउटपुट डिवाइस किसे कहते हैं, इनपुट डिवाइस के प्रकार और आउटपुट डिवाइस के प्रकार या इनपुट और आउटपुट डिवाइस के उपयोग आदि के बारे में जानने वाले हैं। तो दोस्तों, अगर अभी तक आप लोग चैनल पर नए हैं तो कृपया वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो चलिए फ्रेंड, हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इनपुट डिवाइस, इनपुट डिवाइस क्या है? दोस्तों, computer में इनपुट डिवाइस एक ऐसी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है जिसके द्वारा हम डाटा या इंस्ट्रक्शन को computer में इनपुट कराते हैं। इनपुट डिवाइस हमारे द्वारा दिए गए निर्देशों यानी इंस्ट्रक्शन को computer तक पहुंचाती है। यानी कि दोस्तों, इनपुट डिवाइस वे डिवाइस होते हैं जिनके द्वारा हम डाटा तथा निर्देशों को computer में इनपुट कराते हैं। दोस्तों, इनपुट डिवाइस वे डिवाइस होते हैं जिनका उपयोग करके उपयोगकर्ता यानी यूज़र computer में डाटा तथा इंस्ट्रक्शन को इनपुट कराता है। जैसे दोस्तों, आपका कीबोर्ड हो गया, माउस हो गया, scanner, track ball, joystick, light pen, touch screen, microphone, webcam, ये सभी आपके इनपुट डिवाइस हैं। तो चलिए दोस्तों, एक एक करके हम इनके बारे में जानते हैं, जिसमें से पहला है आपका keyboard. Keyboard most important input डिवाइसों में से एक है। कीबोर्ड का उपयोग computer में टेक्स्ट, करेक्टर आदि को इनपुट कराने के लिए किया जाता है। कीबोर्ड का उपयोग computer सिस्टम में टेक्स्ट, न्यूमेरिकल डाटा एवं स्पेशल करेक्टर को इनपुट करने के लिए किया जाता है। कीबोर्ड सबसे ज़्यादा प्रयोग की जाने वाली इनपुट डिवाइस है। दोस्तों, एक कीबोर्ड में alphabet, digit, special character, function key, control key एवं कुछ आपके स्पेशल कीज़ आदि होते हैं। दोस्तों, एक कीबोर्ड में ए से जेड तक की कीज़ को अल्फ़ाबेट कीज़ और जीरो से नौ तक की कीज़ को न्यूमेरिक की या नंबर की कहते हैं। और वहीं जो आपका एफ वन से एफ ट्वेल्व तक होता है उसको हम फंक्शन कीज़ के नाम से जानते हैं। वहीं दोस्तों, कीबोर्ड में आपके जो होम की हो गया, इंसर्ट, डिलीट या पेज अप की, पेज डाउन की या कंट्रोल या आल्ट एवं स्केप कीज़ जो होती हैं, इनको हम कंट्रोल कीज़ के नाम से जानते हैं। वहीं दोस्तों अगर हम स्पेशल कीज़ की बात करें तो जो आपके caps lock, num lock, shift, enter, tab या जो आपके स्पेस कीज़ होती हैं, ये सभी आपके स्पेशल कीज़ के अंतर्गत आती हैं। कीबोर्ड का आविष्कार क्रिस्टोफर लेथम सोलेज ने किया था। नेक्स्ट है आपका माउस। माउस भी एक प्रकार का इनपुट डिवाइस है। इसका उपयोग computer को नियंत्रित यानी कंट्रोल करने के लिए किया जाता है। माउस को पॉइंटिंग डिवाइस या पॉइंटर डिवाइस के नाम से भी जाना जाता है। माउस एक केबल के माध्यम से computer सिस्टम से जुड़ा हुआ होता है। जब हम माउस को माउस पैड पर मूव कराते हैं तो स्क्रीन पर कर्सर मूव करता है। इसमें तीन बटन होती हैं, पहला लेफ्ट की, दूसरा राइट की, तीसरा स्क्रॉल व्हील। सामान्यतः लेफ्ट क्लिक का उपयोग हम किसी फाइल या फोल्डर को सिलेक्ट या रन कराने के लिए करते हैं और वहीं राइट क्लिक का उपयोग हम मेनू जनरेट करने के लिए करते हैं और वहीं स्क्रॉल व्हील का उपयोग हम किसी पेज को ऊपर नीचे करने के लिए करते हैं। माउस का आविष्कार डगलस सी एंजलबर्ट ने किया था। माउस दो प्रकार के होते हैं, पहला वायर माउस और दूसरा वायरलेस माउस। नेक्स्ट है आपका स्कैनर। स्कैनर भी एक इनपुट डिवाइस है जिसका उपयोग text, image, document, picture, notes आदि को स्कैन करने के लिए किया जाता है। यानी कि दोस्तों स्कैनर का उपयोग पेपर पर लिखे हुए डेटा या छपे हुए चित्र को डिजिटल रूप में परिवर्तित करने के लिए किया जाता है। स्कैनर का कार्य हार्ड कॉपी को सॉफ्ट कॉपी में परिवर्तित करना होता है। यानी कि दोस्तों स्कैनर के माध्यम से हम किसी भी टेक्स्ट, इमेज, डॉक्यूमेंट, पिक्चर या अपने हैंड रिटन नोट्स को डिजिटल रूप में परिवर्तित कर सकते हैं। नेक्स्ट है आपका जॉयस्टिक। जॉयस्टिक भी एक प्रकार की इनपुट डिवाइस है। इसे पॉइंटिंग डिवाइस के नाम से भी जाना जाता है। यह सभी दिशाओं में मूव कर सकती है और कर्सर के मूवमेंट को कंट्रोल करती है। जॉयस्टिक का प्रयोग अधिकतर गेमिंग एप्लीकेशन में किया जाता है। नेक्स्ट है आपका ट्रैक बॉल। ट्रैक बॉल भी एक प्रकार की इनपुट डिवाइस है। यह देखने में माउस के आकार की होती है। इसे भी माउस की तरह ही प्रयोग किया जाता है। इसमें ऊपर की ओर एक बॉल लगी होती है जिसका प्रयोग कर्सर के मूवमेंट को कंट्रोल करने के लिए किया जाता है।
नेक्स्ट है आपका लाइट पेन। यह एक प्रकार की इनपुट डिवाइस होती है जिसका उपयोग computer स्क्रीन पर ड्राइंग, ग्राफिक्स आदि बनाने के लिए किया जाता है। नेक्स्ट है आपका टच स्क्रीन। टच स्क्रीन भी एक प्रकार की इनपुट डिवाइस है जिसमें उपयोगकर्ता यानी यूज़र अपनी उंगलियों के माध्यम से इनपुट देते हैं। टच स्क्रीन का उपयोग सामान्यतः ATM, bank, mobile, airline reservation, supermarket आदि में होता है। नेक्स्ट है आपका bar code reader. Bar code reader भी एक प्रकार की इनपुट डिवाइस होती है। दोस्तों, बार कोड रीडर एक लाइट सेंसिटिव डिटेक्टर होता है जो बार कोड एवं इमेज दोनों को स्कैन कर सकता है। बार कोड रीडर का उपयोग किसी भी प्रोडक्ट पर छपे हुए बार कोड को रीड करने के लिए किया जाता है। बार कोड रीडर लाइट के माध्यम से बार कोड को रीड करता है। नेक्स्ट है आपका ओ एम आर। दोस्तों, ओ एम आर भी एक प्रकार की इनपुट डिवाइस है जिसका उपयोग किसी भी कागज़ पर छपे या बनाए गए चिन्हों को स्कैन करने के लिए किया जाता है। इसका उपयोग ऑब्जेक्टिव टाइप के एग्ज़ाम के आंसर की को चेक करने के लिए किया जाता है। ओ एम आर का full form optical mark reader होता है। नेक्स्ट है दोस्तों आपका M I C R. M I C R का full form magnetic ink character reader होता है। इसका उपयोग मैग्नेटाइज करेक्टर को रीड करने के लिए किया जाता है। एम आई सी आर का प्रयोग अधिकतर बैंकों में चेक पर छपे मैग्नेटिक कैरेक्टर को रीड करने के लिए किया जाता है। नेक्स्ट है दोस्तों आपका माइक्रोफोन। माइक्रोफोन भी एक तरह का इनपुट डिवाइस है जिसका उपयोग साउंड के रूप में इनपुट देने के लिए किया जाता है। यानी कि दोस्तों, computer में हमें अगर साउंड के रूप में इनपुट देना है तो इसके लिए हम माइक्रोफोन का उपयोग करते हैं। नेक्स्ट है आपका वेबकैम। वेबकैम भी एक प्रकार की इनपुट डिवाइस है। वेबकैम का उपयोग वीडियो कैप्चरिंग एवं इमेज कैप्चरिंग के लिए किया जाता है। इसका प्रयोग सामान्यतः वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग, ऑनलाइन चैटिंग आदि में करते हैं। तो ये रहे दोस्तों आपके कुछ इनपुट डिवाइसेस जिनके बारे में अभी हम लोगों ने जाना। अब हमारा नेक्स्ट है आउटपुट डिवाइस। तो चलिए हम आउटपुट डिवाइस के बारे में जानते हैं। Output device.
आउटपुट डिवाइस क्या है? दोस्तों, आउटपुट डिवाइस वो डिवाइस होती हैं जो computer में इनपुट किए गए निर्देशों को प्रोसेसिंग के पश्चात उसका परिणाम यानी रिजल्ट हार्ड कॉपी या सॉफ्ट कॉपी के रूप में यूजर को प्रदान करती है, उसे आउटपुट डिवाइस कहते हैं। आउटपुट डिवाइस का प्रयोग computer से प्राप्त रिजल्ट या आउटपुट को देखने अथवा प्राप्त करने के लिए किया जाता है। आउटपुट डिवाइस आउटपुट को हार्ड कॉपी या सॉफ्ट कॉपी के रूप में परिवर्तित करता है। दोस्तों, सॉफ्ट कॉपी वह आउटपुट होता है जो हमें मॉनिटर स्क्रीन पर दिखाई देता है या स्पीकर के माध्यम से हमें सुनाई देता है, जबकि हार्ड कॉपी वह आउटपुट होता है जो हमें प्रिंटर के माध्यम से पेपर पर प्राप्त होता है, उसे हम हार्ड कॉपी कहते हैं। यानी कि दोस्तों, आउटपुट डिवाइस वे डिवाइस होते हैं जो रिजल्ट को हार्ड कॉपी या सॉफ्ट कॉपी के रूप में परिवर्तित करते हैं, आउटपुट डिवाइस कहलाते हैं। जैसे आपका मॉनिटर हो गया, प्रिंटर हो गया, प्लॉटर, प्रोजेक्टर, स्पीकर, हेडफोन आदि, ये सभी आपके आउटपुट डिवाइस के उदाहरण हैं। तो चलिए दोस्तों, एक एक करके हम इन सब के बारे में जानते हैं। पहला है आपका मॉनिटर। दोस्तों, मॉनिटर एक मोस्ट इम्पॉर्टेंट आउटपुट डिवाइसों में से एक है। मॉनिटर एक महत्वपूर्ण आउटपुट डिवाइस है जिसका उपयोग स्क्रीन पर सॉफ्ट विजुअल आउटपुट प्रदान करने के लिए किया जाता है। मॉनिटर को वी डी यू यानी विजुअल डिस्प्ले यूनिट के नाम से भी जाना जाता है। दोस्तों, मॉनिटर एक सॉफ्ट कॉपी आउटपुट डिवाइस है जिसका उपयोग computer स्क्रीन पर सॉफ्ट कॉपी आउटपुट प्रदान करने के लिए किया जाता है। मॉनिटर कई प्रकार के होते हैं, जैसे आपका C R T monitor, L C D monitor, L E D monitor और प्लाज्मा मॉनिटर। सी आर टी का पूरा नाम कैथोड रे ट्यूब होता है। यह एक टेलीविज़न स्क्रीन जैसा दिखता है। सी आर टी मॉनिटर दो प्रकार के होते हैं, पहला आपका मोनोक्रोम और दूसरा colour. Monochrome monitor black and white होता है। दूसरा है आपका L C D. L C D का पूरा नाम लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले होता है। इसे फ्लैट पैनल स्क्रीन भी कहा जाता है। यह सी आर टी मॉनिटर की तुलना में काफ़ी अच्छा होता है। नेक्स्ट है आपका L E D monitor. L E D का पूरा नाम लाइट इमिटिंग डायोड होता है। और नेक्स्ट है आपका प्लाज्मा मॉनिटर।
उम्मीद करता हूं दोस्तों यहां तक आपको समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट आउटपुट डिवाइस है हमारा प्रिंटर। तो चलिए हम प्रिंटर के बारे में जानते हैं। दोस्तों प्रिंटर भी एक महत्वपूर्ण आउटपुट डिवाइसों में से एक है, जिसका उपयोग हम हार्ड कॉपी आउटपुट प्रदान करने के लिए करते हैं। प्रिंटर की सहायता से हम किसी भी डॉक्यूमेंट, इमेज, स्प्रेडशीट आदि को प्रिंट कर सकते हैं। यानी कि दोस्तों प्रिंटर का उपयोग हम हार्ड कॉपी आउटपुट प्रदान करने के लिए करते हैं। प्रिंटर दो प्रकार के होते हैं, पहला इम्पैक्ट प्रिंटर और दूसरा non impact printer. Impact printer भी दो प्रकार के होते हैं, डेजी व्हील और dot matrix. Non impact printer भी तीन प्रकार के होते हैं, पहला आपका इंकजेट प्रिंटर, दूसरा थर्मल प्रिंटर और तीसरा वहीं आपका लेज़र प्रिंटर होता है। नेक्स्ट है आपका प्लॉटर। प्लॉटर भी एक आउटपुट डिवाइस है, जिसका उपयोग कागज़ों पर ग्राफिकल आउटपुट बनाने के लिए किया जाता है। नेक्स्ट है दोस्तों आपका प्रोजेक्टर। प्रोजेक्टर भी एक आउटपुट डिवाइस है। इसका उपयोग computer से प्राप्त इंफॉर्मेशन को बड़ी स्क्रीन जैसे दीवार या पर्दे पर दिखाने के लिए किया जाता है। प्रोजेक्टर का उपयोग वीडियो, इमेज, एनिमेशन आदि को एक बड़े स्क्रीन पर दिखाने के लिए प्रयोग किया जाता है।
यानी कि दोस्तों प्रोजेक्टर का उपयोग बड़ी संख्या में प्रेजेंटेशन को दिखाने के लिए किया जाता है।
नेक्स्ट है दोस्तों आपका स्पीकर। स्पीकर भी एक प्रकार का आउटपुट डिवाइस है, जिसका उपयोग साउंड के रूप में आउटपुट प्रदान करने के लिए किया जाता है। दोस्तों इसका उपयोग अधिकतर मल्टीमीडिया एप्लीकेशन में होता है, जिससे कोई भी साउंड आसानी से सुना जा सकता है। नेक्स्ट है दोस्तों आपका हेडफोन। हेडफोन भी एक प्रकार का आउटपुट डिवाइस है, जिसका उपयोग हम म्यूज़िक आदि सुनने के लिए करते हैं। तो दोस्तों ये रहे आपके कुछ आउटपुट डिवाइसेस जिनके बारे में अभी हम लोगों ने जाना। उम्मीद करता हूँ यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो कृपया वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। दोस्तों अगला टॉपिक है हमारा computer memory and storage device का, जिसके वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।